कांग्रेस के घोषणा पत्र पर पहले से ही हमलावर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को भी कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। पीएम मोदी ने कहा, जब मैं विकसित भारत कहता हूँ तो कांग्रेस वालों का और दुनिया में बैठी कुछ ताकतों का माथा गर्म हो जाता है। अगर भारत शक्तिशाली हो गया तो कुछ ताकतों का खेल बिगड़ जाएगा। अगर भारत आत्मनिर्भर बन गया तो कुछ ताकतों की दुकान बंद हो जाएगी। इसलिए वो भारत में कांग्रेस और इंडी गठबंधन की कमजोर सरकार चाहते हैं। कांग्रेस पर बड़ा हमला बोलते हुए पीएम मोदी ने कहा, कांग्रेस हिंसा फैलाने वालों का समर्थन कर रही है, उन्हें शहीद बता रही है। इसी कांग्रेस की सबसे बड़ी नेता आतंकवादियों के मारे जाने पर आंसू बहाती है। ऐसी ही करतूतों के कारण कांग्रेस देश का भरोसा खो चुकी है। कांग्रेस सिर्फ आपके आरक्षण को ही लूटना नहीं चाहती है, इनके और भी कारनामे हैं। कांग्रेस के इरादे नेक नहीं हैं। पीएम मोदी ने कहा, अगर आपके आरक्षण की कोई रक्षा कर सकता है तो सिर्फ और सिर्फ भाजपा कर सकती है। वर्षों पहले कांग्रेस ने आंध्र प्रदेश में धर्म के आधार पर आरक्षण देने का प्रयास किया था। फिर कांग्रेस ने इसे पूरे देश में लागू करने की योजना बनाई। कांग्रेस ने कहा कि एससी, एसटी और ओबीसी का जो कोटा है उसमें से चुराकर धर्म के आधार पर कुछ लोगों को आरक्षण दिया जाए। जब कांग्रेस का घोषणा पत्र आया, उसी दिन मैंने कह दिया था कि कांग्रेस के घोषणा पत्र पर मुस्लिम लीग की छाप है।